पहले तो हमास की हालत और भी ज्यादर खराब है हिजबुल्ला भी तबाही कड़र यहां पर उसे सता रहा है और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि फिलिस्तीन के सबसे बड़े समर्थक देश नहीं अब हमास के सबसे कड़र दुश्मन से हाथ में ला लिया है अब पूरी दुनिया पूछ रही है क्या हमधर्दी दिखावा कर यह दिखा कर हमास के ही खरीबी ने उसकी पीट में चुरा भूंग दिया इसराइल ने कह दिया है क्या हमास का खात्मा तैह है नेतन याहू ने कह दिया है क्या हिजबल्ला की तबाही तैह अमेरिका और इसराइल दोनों कह रहे हैं कि हूथी भी मारा जाएगा यह धंकी कोली से दी जा रही है बंबारी से दी जा रही है मिजाइल के हमलों से दी जा रही है लेकिन हमास को खत्म करने की सबसे बड़ी सुपारी तो उसके सबसे बड़ी हमायती ने ही दी काजा की तबाहिक स्क्रिप्ट अब मेडिन तुर्की हो चुकी है इसलिए कहा जा रहा है कि हमास से सबसे बड़ी गद्दारी तुर्की ने की है कल तक हमास का पैन नमबर वन उसकी हमायत करने वाला उसकी हां में हां मिलाने वाले अर्दुआन ने हमास की पीट में जैसे चुरा फूंक दिया है हर दिन हर घंटे हर मिनन हर सेकेंड हर मुश्किल घड़ी में फिलिस्तीन के साथ खड़े रहने का बादा करने वाले अर्दुआन ने इसराइल से दोस्ती का हाथ मिला लिया है इस दोस्ती का मतलब है हमास की मौत और इसमें अर्दुआन की मनजूरी शामिल है तुर्की को इसी नजरों से देखा जा रहा है, जिसमें धोका है, जिसमें गद्दारी है, जिसमें हानियां की मौत भी छिपे हुई है। तुर्की कारोबार कर रहा है, मतलब ये कि युद्ध होने के बाद से तुर्की और इस्राइल के बीच व्यापार बढ़ गया है, जब गासा में घूल खराबा जारी है, तब तुर्की ने इस्राइल को एक्सपोर्ट का सबसे बड़ा डेस्टिनेशन बना लिया। तुर्की ने फिलिस्तीनियों की जान की कीमत अपनी एक्सपोर्ट वाली डील से मिटा दी है, यही वज़ा है कि तुर्की और आसपास के पूरे पश्रमेश्या के लोग अर्दुवान से सवाल कर रहे हैं। इस वक्त इसराइल की सेनकी वर्दी भीक तुर्की में बन रही है। वो भी तुर्की में तयार हो रहे हैं। रहें लेकिन असल में तो वो नेतिन याहू के साथ मिलकर बहुत खामोशी से अपना कारोबार चमका रहें गाजा हर दिन मर रहा है वहां के लोगों को युद्ध की बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ रही हर बड़ते दिन के साथ गाजा में इसराईल की फोर्स का उपरेशन इस होता जा रहा है तो दूसरी तरह नमास के हमाइटियों की भी खैर नहीं लाल सागर में कोहराम मचाने वाले हुथी वे द्रोही अब अमेरिका और ब्रिटन के टागट पर आ चुके है ब्रिटन की नौसेना के डिस्ट्रॉयर डाइमंड ने हुथी के 21 ड्रोन और मिजाईल को मार किराया है डाइमंड के हमले से हुथी वे द्रोहियों को बहुत बड़ा जटका लगा है इस हमले में 18 ड्रोन, दो एंटी शिप क्रूज मिजाईल और एक एंटी शिप बलिस्टिक मिजाईल को लाँच होने के बाद ही गिरा दिया गया गाजा में चल रही बंबारी के बाद हुथी प्रो एक्टिव है उनको इरान का समर्थन भी हासिल है वो लाल सागर में इस्राइल के जाहाज़ को निशाना बना रहे है 19 नवंबर के बाद से लाल सागर में कार्गो शिप पर ये हुथी का 26 वा हमला था हुथी विद्रो ही लगातार इस्राइल पर हमला कर रहे है क्रूज मिजाईल भी फायर कर रहे है पलिस्टिक मिजाईल से भी इसराइल के दक्षणी इलाके पर अटैक कर रहे हैं साथ में इसराइल और अमेरिका को लगातार धमकियां दे रहे हैं हुथी विद्रोहियों के टागेट दो हैं पहला है इसराइल और दूसरा है अमेरिका हुथी विद्रोहियों ने इसराइल के शिप को टार्गिट करना शुरू कर दिया है वो अमेरिका को भी अपना दुश्मन नमबर दो मानता है गाजा में चल रही जंग के बाद दुनिया में कारोबार के लिहाज से हालात कितने गंभीर हो चुके हैं इसका खत्रा सब महसूस करने लगें इसराइल ने दुनिया के प्रेशर के सामने जुकने से मना कर दिया है लहाजा अब हुथी विद्रोही जिनकी एरान से बेहुत करीबी है उन्होंने इसराइल के शिप को टागिट करने का पैसला किया है वो जानते हैं कि उनके करीब से गुजरते शिपिंग लेन दुनिया की लाइप प्लाइन है और यहां पर हमला करने का मतलब इसराइल के गले पर हमला करने जैसा है आखिर समंदर में ऐसा उबाल क्यों आ रहा है अब यमन के हुथिवे द्रोहियों ने इसराइल और उससे जुड़े जाहाजों पर हमले तेज कर दिये हैं यानि अदन की खाड़ी में और लाल सागर में अब कारगो जहाज के दो दुश्मन तयार है यमन के हुथिवे द्रोही जो गाज़ा पर इसराइल की बंबारी रुकवाने के लिए इसराइल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे हैं कारगो शिप को टागट कर रहे हैं यह दोनों अदन की खाड़ी और लाल सागर में जहाजों को टागट कर रहे हैं यहीं से एशिया की तरफ से योरप को रास्ता जाता है दुनिया की सबसे एहं शिपिंग लेन मिस्की स्वेज कैनाल से गुजरती है अगर इस शिपिंग लेन की तरफ लाल सागर से होता हुआ जा रहा रास्ता ब्लॉक हो जाता है तो ये रास्ता 6,000 किलोमेटर लंबा हो जाएगा क्योंकि तब समुद्री जहाजों को अफरीका का चक्कर लगा कर यौरप पहुंचना होगा अगर इसराइल जाना है तो रास्ता 10,000 किलोमेटर तक ज्यादा हो जाएगा तीन से पांच दिन का सफर और लंबा हो जाएगा ज्यादा वासला यानि ज्यादा लागत ज्यादा वक्त और कारोबार पूरी तरह चौपट यही है यमन के हुथिवे द्रोहियों का टागट क्योंकि वो गाजा में बंबारी का बदला इसराइल के जहाजों को बना करना चाहते हैं और ऐसा उन्होंने करना भी शुरू कर दिया है यमन के हुथिवे द्रोहियों ने 15 देशों को ललका रहा है यानि हुथी वे द्रोहियों ने 15 देशों से युद्ध लड़ने की तैयारी कर ली है